GameLoft, GameLoft, GameLoft. I know ये नाम सुनते ही ना आपके दिमाग में एक घंटी बजती होगी और बिल्कुल ऐसी ही घंटी ना एक हमारे यूट्यूब चैनल के पास भी है, जिसको अगर आप दबा के रखोगे ना तो आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। ये सब बातें बाद में करेंगे वैसे, लेकिन उससे पहले आप सभी को पहले विश करना चाहता हूँ हैप्पी न्यू ईयर भाई। नया साल आ चुका है। आई होप जो भी आपके नए ड्रीम्स होंगे ना वो इस साल पूरे हो जाएं, क्योंकि पुराने ड्रीम्स तो आपने पिछले साल ही पूरे कर लिए होंगे, लेकिन अगर फिर भी कुछ रह गए हैं ड्रीम्स मेरी तरह, जैसे मेरे भी सारे पूरे नहीं हुए, तो वो इस साल पूरे करने की कोशिश करेंगे। तो अभी ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और आज का वीडियो ना काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको गेमलॉफ्ट के टॉप 50 गेम्स है वो बताने वाला हूँ और सारे गेम्स काफ़ी शानदार होने वाले हैं और काफ़ी गेम्स तो शायद आपने खेले भी होंगे, क्योंकि मोस्टली जितने मैं गेम्स बताने वाला हूँ मोस्टली मैंने सारे खेले हैं, पूरे तो नहीं खेले लेकिन हर एक गेम जरूर ट्राई किया है। और आपने कितने ट्राई किए थे मेरे को ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और इसी के साथ ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो का लाइक एम होने वाला है दस हज़ार लाइक। I know थोड़ा ज़्यादा रख रहा हूँ, लेकिन आप कंप्लीट कर दोगे क्योंकि वीडियो बनाने में भी काफ़ी टाइम लगा था, तो इतना तो बनता ही है। तो जाके जल्दी से लाइक कर देना। दोस्तों लिस्ट पे जो हमारी सबसे पहली लिस्ट आती है वो आती है मॉडर्न कॉम्बैट सीरीज। भाई ये सीरीज सबसे ज़्यादा पॉपुलर है गेमलॉफ्ट की, क्योंकि इसमें जो आपको गेम देखने को मिलते हैं ना वो शूटिंग गेम्स होते हैं। पहले तो कैंपेन मोड देखने को मिलता है और साथ में सारे गेम्स काफ़ी औसम है। और टोटल आपको ना मॉडर्न कॉम्बैट के सिक्स गेम्स देखने को मिलते हैं जो कि एंड्रॉइड के लिए लॉन्च हुए थे। उनमें से है Sandstorm, Black Pegasus, Fallen Nation, Zero Hour, Blackout and Versus. और इनमें से जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुए थे ना वो है मॉडर्न कॉम्बैट थ्री, फोर एंड फाइव। ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर हुए थे और फोर तो मेरा फेवरेट है भाई। उसके बाद आप फाइव भी ट्राई कर सकते हो। अगर आपको कैंपेन गेम्स खेलना पसंद है ना, शूटिंग वाले, ऐसे अलग अलग लोकेशंस पे जा रहे हो, मिशंस मिल रहे हैं और बीच में हाई क्वालिटी कट सीन देखने को मिलते हैं, अगर आपको ऐसे गेम्स खेलना पसंद है ना तो आपने मॉडर्न कॉम्बैट सीरीज जरूर ट्राई की होगी। अगर अभी तक आपने नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो भाई, गेमलॉफ्ट का सबसे बेस्ट गेम है, ये आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। आप मॉडर्न कॉम्बैट फोर या फाइव से स्टार्ट कर सकते हो और गेम काफ़ी मज़ेदार है। बाकी इनमें से कौन कौन सा गेम आपने खेला है मेरे को कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सुपर हीरो सीरीज का जो फर्स्ट गेम आता है वो है अल्टीमेट स्पाइडरमैन टोटल मेहम। काफ़ी पुराना गेम है गेमलॉफ्ट का, लेकिन इसका गेम प्ले काफ़ी मज़ेदार है। स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो, मतलब स्पाइडरमैन तो है जो आपको मिशंस मिलते हैं, जितने गैंग्स आते हैं उनको डिस्ट्रॉय करते हो और काफ़ी बड़ा एरिया देखने को मिलता है जो एक्सप्लोर भी करते हो और स्किल्स काफ़ी मज़ेदार लगती है। बाकी स्पाइडरमैन के फैन तो सभी हैं ही, तो इस गेम को जरूर ट्राई करना। और जो हमारे दो नेक्स्ट गेम है वो है the amazing Spiderman one and two. दोनों ही गेम्स काफ़ी ज़्यादा औसम है, आप सभी को पता होगा, मोस्टली लोगों ने खेले होंगे। ओपन वर्ल्ड एनवायरनमेंट देखने को मिलेगा, आप कहीं भी जाके मिशन एक्सेप्ट कर सकते हो, स्टोरी मिशन देखने को मिलते हैं। और I think ये है ना अगर सुपर हीरो का सबसे बेस्ट गेम कोई है एंड्रॉइड के ऊपर तो the amazing Spiderman one and two, ये दोनों गेम्स बेस्ट हैं भाई। मोस्टली सभी लोगों ने खेले। एक टाइम था जब हमने नया नया चैनल स्टार्ट किया था, तब अमेजिंग स्पाइडरमैन की पॉपुलैरिटी भाई एक नेक्स्ट लेवल पे थी। बाकी आप भी तब से जुड़े हुए तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। नेक्स्ट भी हमारा स्पाइडरमैन का ही गेम है, स्पाइडरमैन अनलिमिटेड। ये एक रनिंग गेम था, लेकिन रनिंग गेम होने के बावजूद ना इसमें काफ़ी सारी चीज़ें करने को मिलती थी। आप देख सकते हो अटैक्स कर रहे हो, बॉस बैटल्स देखने को मिल रहे हैं। रनिंग गेम के मामले में अगर देखोगे तो ये स्पाइडरमैन का सबसे बेस्ट गेम था। वैसे तो प्ले स्टोर के ऊपर काफ़ी रनिंग गेम्स आते हैं, लेकिन ये गेम लॉफ्ट ने कुछ अलग ही लेवल का बनाया था। मेरे को काफ़ी पसंद आया था। बाकी आपने खेला था या नहीं कमेंट सेक्शन में बताना। देखो स्पाइडरमैन के बाद अगर कोई best super hero games Android के लिए है वो है the Dark Knight Rises. Batman का ये गेम भाई बहुत मस्त होने वाला है। स्टोरी मिशन तो देखने को मिलेंगे, बाकी ओपन वर्ल्ड एनवायरनमेंट रहेगा बिल्कुल स्पाइडरमैन की तरह, और खेलने में काफ़ी मजा आएगा। और बैटमैन का एक्शन तो इसमें नेक्स्ट लेवल ही देखने को मिलता है, आपको बैटमैन की गाड़ी चलाने को मिलती है, तो काफ़ी मस्त गेम था, तो इस गेम को भी जरूर ट्राई करना। नेक्स्ट आता है हमारा आयरन मैन थ्री। ये एक रनिंग गेम बनाया था। हालांकि अगर आयरन मैन का गेम जैसे बैटमैन और स्पाइडरमैन का था ना वैसे बनाते तो कुछ अलग ही मजा आता, लेकिन ये रनिंग गेम टाइप ही है जिसमें आयरन मैन उठता है और चीज़ें कलेक्ट करता है, एनिमीज को मारता है। फिर भी काफ़ी मस्त कंसेप्ट है और गेम प्ले भी काफ़ी मज़ेदार है, तो जरूर ट्राई करना। और नेक्स्ट गेम आता है हमारा थोर दी डार्क वर्ल्ड। ये गेम मेरे को ठीक ठाक सा लगता है, लेकिन अगर आपको एक्शन वाले गेम्स पसंद है, ज़्यादा स्टोरी मोड इतना अच्छा खासा देखने को नहीं मिलेगा, छोटे छोटे मिशन देखने को मिलते हैं, आप एनिमीज को डिस्ट्रॉय करते हो और बॉस बैटल्स देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर आपका थोर फेवरेट करैक्टर है ना तो आपको ये वाला गेम जरूर ट्राई करना चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट सीरीज जो आती है हमारी नोवा सीरीज, भाई ये तो एक अलग ही लेवल पे है। जैसे मॉडर्न कॉम्बैट सीरीज थी ना, ये भी कुछ वैसे ही लेवल की टक्कर वाली गेम्स है। इसमें आपको ना टोटल चार गेम्स देखने को मिलती है, Near Orbit, the Hero Rises Again, Nova three and Nova Legacy. भाई मतलब चारों के गेम प्ले इतने शानदार है ना, इसमें भी मोस्टली कैंपेन गेम्स ही रहेंगे, आपको मिशन देखने को मिलेंगे, हाई क्वालिटी कटसीन देखने को मिलते हैं। बाकी शूटिंग गेम भाई नेक्स्ट लेवल, अगर आपको कुछ खेलना है एंड्रॉइड के ऊपर, जो कि आज की डेट में भी ऐसे गेम्स है वो लॉन्च नहीं होते। गेम लॉफ्ट ने ये किस टाइम लॉन्च किए थे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि गेम लॉफ्ट उस समय किस नेक्स्ट लेवल पे चल रहा था। तो मेरे को तो काफ़ी पसंद आया था। बाकी Nova three I think mostly सभी लोगों ने आपने खेला होगा, अगर मिस किया हुआ है तो नोवा थ्री ज़रूर ट्राई करना, आपको काफ़ी पसंद आएगा। बाकी नोवा सीरीज़ का और कौन कौन सा गेम आपने खेला है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।
No guts, no glory.
दोस्तों गेम लॉफ्ट की गैंगस्टर सीरीज ना एक अलग ही लेवल पे, इसमें आपको टोटल तीन गेम्स देखने को मिलते हैं, Rio City of Saints, Vegas and New Orleans. तीनों ही नेक्स्ट लेवल है भाई। अगर आपने जीटीए के बाद कोई अगर ओपन वर्ल्ड गेम में कोई टक्कर देता है जीटीए को ना, तो भाई वो गैंगस्टर सीरीज ही है। स्पेशली इसका गैंगस्टर वेगास, न्यू ऑरलियंस ठीक ठाक सा है, लेकिन गैंगस्टर वेगास बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पे है। स्टोरी मिशन देखने को मिलते हैं जीटीए की तरह, ओपन वर्ल्ड है भाई, अलग अलग तरह के काफ़ी तरह के वेपन्स व्हीकल्स देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी औसम है। तो मेरे को तो काफ़ी पसंद आया था। अगर जीटीए टाइप गेम ढूंढ रहे हो तो इस गेम को जरूर ट्राई करना।
दोस्तों लिस्ट पे जो हमारी नेक्स्ट सीरीज आती है वो है रेसिंग की सीरीज। भाई इस मामले में गेम लॉफ्ट अलग ही लेवल पे निकल चुका है। असफॉल्ट सीरीज के आई थिंक टोटल नौ गेम्स है वो एंड्रॉइड के लिए आ चुके हैं। इसके अलावा एक जीटी रेसिंग करके दी रियल कार एक्सपीरियंस अलग से लॉन्च किया था। बाकी इनके जो सबसे बेस्ट गेम है ना वो असफॉल्ट सेवन और एट और नाइन, तीनों ही गेम्स बेस्ट हैं। यहाँ पे आप नाइन का गेम प्ले देख रहे हो जो कि देख सकते हो काफ़ी औसम है। नेक्स्ट लेवल ग्राफिक्स क्वालिटी देखने को मिलती है भाई, रेसिंग करने में अलग ही मजा आता है। हालांकि मैं रेसिंग गेम्स थोड़े कम खेलता हूँ, लेकिन मैंने असफॉल्ट एट बहुत ज़्यादा खेला है भाई। मोस्टली आप लोगों ने भी खेला होगा, आप सभी को याद होगा असफॉल्ट नाइन की कितनी ज़्यादा हाइप बनी थी जब ये लॉन्च होने वाला था। बाकी अगर आप कुछ रियल कार एक्सपीरियंस करना चाहते हो तो जीटी रेसिंग भी ट्राई कर सकते हो। बाकी असफॉल्ट सीरीज़ का कौन कौन सा आपने गेम खेला है कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। दोस्तों जो हमारी नेक्स्ट सीरीज़ है वो है ब्रदर इन आर्म्स। इसमें टोटल आपको दो गेम्स देखने को मिलते हैं और ये भी बिल्कुल वैसे ही होने वाला है। स्टोरी मिशन देखने को मिलते हैं, लोकेशंस पे भेजा जाता है आपको और आप जाके एनिमीज को डिस्ट्रॉय करते हो, जो कि मेरे को काफ़ी पसंद आया। हालांकि ब्रदर इन आर्म्स थ्री में ना आपको मल्टीप्लेयर मोड भी शायद देखने को मिल जाता है, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हो। और उसका एक और गेम था brother in arms two global front. तो ये दो ही गेम्स लॉन्च हुए थे और दोनों ही काफ़ी ज़्यादा औसम थे, जो कि आप एंड्रॉइड डिवाइस के ऊपर खेल सकते थे। उन गेम्स की बात कर रहा हूँ जो कि काफ़ी मज़ेदार है। अगर आपको स्टोरी मिशन वाले, कैंपेन वाले, शूटिंग वाले गेम पसंद है ना, जैसे आपको अगर मॉडर्न कॉम्बैट सीरीज पसंद आई हो, नोवा सीरीज पसंद आई हो, तो कुछ वैसे ही कंसेप्ट के ऊपर है। प्ले स्टोर पे मिल जाएगा इसका थर्ड पार्ट, तो, तो वहाँ से डाउनलोड करके इस गेम को जरूर ट्राई करना। फाइटिंग के मामले में गेम लॉफ्ट के पास कुछ खास गेम नहीं है, लेकिन एक गॉड ऑफ रोम करके गेम है जो कि काफ़ी जबरदस्त है, जिसमें आपको गॉड्स देखने को मिलते हैं भाई, उनका बैटल देखने को मिलता है। हर गॉड्स के पास अलग अलग पावर्स होती हैं जिसके दौरान आप मतलब फाइटिंग के दौरान उनको यूज़ कर सकते हो। तो ये फाइटिंग गेम मेरे को उस समय काफ़ी पसंद आया था जब स्टार्टिंग में लॉन्च हुआ था, तो आप ये वाला गेम भी ट्राई कर सकते हो, काफ़ी औसम है। और अभी शायद आपको प्ले स्टोर पर भी ये वाला गेम है वो मिल जाएगा, तो इसको जरूर ट्राई करना। नेक्स्ट गेम है Prince of Persia Warrior Within. हालांकि ये गेम एंड्रॉइड के लिए लॉन्च नहीं हुआ था, लेकिन इसको आईपैड और आईफोन के लिए लॉन्च किया गया था एप्पल सीरीज के ऊपर। तो मैं सोच रहा हूँ कि भाई ये सिर्फ मैंने ऐसा एक ही गेम ऐड किया प्रिंस ऑफ पर्शिया, और भी काफ़ी सारे गेम्स थे जो आईफोन के ऊपर लॉन्च हुए थे, एंड्रॉइड के ऊपर नहीं। इसको सिर्फ इसलिए किया भाई, हम एंड्रॉइड वालों ने क्या बिगाड़ा था, <laughs> एंड्रॉइड डिवाइस के ऊपर भी लॉन्च कर सकते थे। बाकी प्रिंस ऑफ पर्शिया सीरीज के बारे में आप सभी जानते हो कैसा गेम प्ले स्क्रीन के ऊपर चल ही रहा है, जो कि फ़ोन के ऊपर चल रहा है। मेरे को काफ़ी पसंद था, आई होप ये वाला गेम एंड्रॉइड के लिए भी लॉन्च होता। दोस्तों हमारा नेक्स्ट गेम है बैक स्टैब। अगर आपको स्टोरी मिशन पसंद है, जैसे असेसन्स क्रीड सीरीज है ना, कुछ वैसे कंसेप्ट वाले अगर आपको गेम पसंद है तो ये वाली सीरीज आपको काफ़ी पसंद आएगी। बिल्कुल कुछ वैसी ही लगती है देखने में, स्टोरी मिशन रहते हैं, आप अलग लोकेशन पे जाते हो, एनिमीज को मारते हो, बिल्कुल असेसन्स क्रीड वाली फीलिंग पूरी देने वाला है। मेरे को तो इसकी स्टोरी बहुत पसंद आई थी और गेम प्ले भी काफ़ी यूनिक था, तो आपको एक बार जरूर ट्राई करना चाहिए। हमारा नेक्स्ट गेम आता है नाइन एम एम। ये भी गैंगस्टर सीरीज टाइप भी आप गेम बोल सकते हो, उसी का पार्ट है। और इसमें आपको स्टोरी मिशन देखने को मिलते हैं, आप अलग लोकेशन पे जाके एनिमीज को मारते हो, ओपन वर्ल्ड एरिया देखने को मिलता है, लेकिन जो आपको मिशन दिए जाते हैं आप उसी एरिया में ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हो। तो मेरे को तो काफ़ी पसंद आया था। बाकी इसका जो स्लो मोशन है ना वो तो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल है, जो इस गेम को काफ़ी ज़्यादा खास बना देता है। मेरे को उसमें काफ़ी मज़ा आता है स्लो एनिमेशन में।
आप जब एनिमीज को मारते हो ना, वो एक अलग ही नेक्स्ट लेवल चला जाता है। बाकी nine M I think mostly सभी लोगों ने खेला होगा, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। हमारा नेक्स्ट गेम आता है मिनियन रश। मिनियन की मोस्टली मूवी आप सभी लोगों ने देखी होगी, जो कि काफ़ी औसम है और उसका गेम भी काफ़ी ज़्यादा औसम है। रनिंग गेम है, हालांकि GAMELOFT या रनिंग गेम्स ऐसे बनाता है ना, काफ़ी एडिक्टिव हो जाते हैं, खेलने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। इसमें भी आपको मिशन तो मिलते ही हैं, आप उन चीज़ों को क्लियर करते हो जो ऑब्जेक्टिव्स आपको मिलते हैं, लेकिन साथ में रनिंग गेम चल रहा है वो भी काफ़ी औसम है। बाकी मिनियंस तो क्यूट हैं ही भाई, उनको साथ खेलने में काफ़ी मज़ा आएगा, तो इस गेम को जरूर ट्राई करना। हमारा नेक्स्ट गेम है असेसन्स क्रीड। भाई GAMELOFT ने ये ये वाला गेम आई थिंक मैंने काफ़ी पहले खेला था एंड्रॉइड के ऊपर, लेकिन नेक्स्ट लेवल गेम था भाई, बहुत मज़ेदार है। इसका गेम प्ले आप चेकआउट कर सकते हो। Limited area open world game नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी मस्त बनाया था। मिशन देखने को मिलते थे, एनिमीज जाको जाके मारते हो। बाकी असेसन्स क्रीड वाली फीलिंग तो आपको आ ही रही है, क्योंकि उसी का गेम है, काफ़ी औसम है, तो इसको जरूर ट्राई करना। हमारा नेक्स्ट गेम आता है शैडो गार्डियन। भाई ये भी एक मिशन वाला गेम होने वाला है, जैसे अनचार्टेड टाइप फीलिंग लेना चाहते हो ना अपने एंड्रॉइड फोन के ऊपर, तो ये बेस्ट गेम है। आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर इसका गेम प्ले और ट्रेलर साथ में चल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा औसम है। आज की डेट में मैं सोचता हूँ कि ऐसे गेम्स लॉन्च क्यों नहीं होते भाई, ये तो नेक्स्ट लेवल ही बनाए हुए थे GAMELOFT ने उस टाइम पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर अनचार्टेड की फीलिंग लेना चाहते हो ना, ऐसे स्टोरी मिशन खेलना चाहते हो, साथ में स्टोरी चल रही है, फाइट कर रहे हो भाई, ऐसे तो मस्त कंसेप्ट, साथ में हाई क्वालिटी कट सीन चल रहे हैं, तो ये वाला गेम आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। हमारा नेक्स्ट गेम जो आता है वो है स्नाइपर फ्यूरी। भाई उस समय स्नाइपिंग के गेम्स इतने खास नहीं थे प्ले स्टोर पे, जब स्नाइपर फ्यूरी आया था मेरे को काफ़ी पसंद आया था, क्योंकि ग्राफिक्स क्वालिटी इसकी देख सकते हो और गेम प्ले भी काफ़ी शानदार था, तो मेरे को खेलने में काफ़ी मज़ा आया था। बाकी अगर आपको भी स्नाइपिंग पसंद थी तो आपने भी इस गेम को जरूर ट्राई किया होगा। हमारा नेक्स्ट गेम जो आता है वो है सिक्स गन्स। भाई ये गेम तो एक अलग ही नेक्स्ट लेवल बना दिया था। मोस्टली आपने पीसी के ऊपर रेड डेड रिडेम्पशन देखा होगा, उसका अल्टरनेटिव वर्जन बोल सकते हो अगर आप फोन के ऊपर खेलना चाहते हो। भाई बहुत मस्त गेम है, आप वेस्ट की लाइफ जीना चाहते हो, घोड़े चला रहे हो भाई यहाँ पे, वो अलग ही मस्त है। लेकिन इसमें जो मिशन देखने को मिलते हैं, नॉर्मल ह्यूमंस को तो मारते ही हो, अलग तरह के क्रिएचर्स भी देखने को मिलते हैं, तो उनके साथ भी फाइट करने में काफ़ी मज़ा आता है, तो इस गेम को भी जरूर ट्राई करना। नेक्स्ट गेम जो हमारा आता है वो है दी एडवेंचर ऑफ टिनटिन। भाई आपने इसकी मूवी अगर देखी है ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये वाला गेम कितना औसम होने वाला है। मतलब आप चीज़ें सॉल्व कर रहे हो, पजल बेस्ड कंसेप्ट भी गेम में रहेगा, लेकिन साथ में एक्शन भी देखने को मिल रहा है और सारे कैरेक्टर्स आप खुद कंट्रोल कर रहे हो, तो उस चीज़ में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। इसकी गेम प्ले एक बार चेकआउट जरूर करना। वैसे जो ट्रेलर में चल रहा है बिल्कुल सिमिलर ऐसा ही देखने को मिलेगा, लेकिन एक बार गेम प्ले जरूर चेकआउट करना, आपको जरूर पसंद आएगा। तो डाउनलोड करके इस गेम को जरूर खेलना। दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट गेम आता है वो है वाइल्ड ब्लड। एक टाइम पे ये भी गेम काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था, इसकी डिमांड भी भाई एंड्रॉइड मार्केट में ना उस समय काफ़ी ज़्यादा थी। हमने इसके ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस भी बनाए थे उस समय, तो काफ़ी मज़ेदार गेम था। अगर आप, अगर आपको ना कुछ आरपीजी में ट्राई करना है जिसमें एनिमीज की वैरायटी काफ़ी अलग अलग रहती है, भाई बॉस बैटल्स देखने को मिलते हैं, खुद को अपग्रेड करते हो, ऐसी वाली चीज़ें, तो आपको ये वाला गेम जरूर ट्राई करना चाहिए। हाई क्वालिटी कटसीन तो देखने को मिलेंगे, बाकी एनिमीज मारने में एक अलग ही मजा आएगा। हमारा जो नेक्स्ट गेम है वो है आयरन ब्लेड। ये प्ले स्टोर पे अभी भी आपको मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है, और ये भी कुछ आरपीजी टाइटल होने वाला है, लेकिन आपको अलग अलग लोकेशंस पे मिशंस के लिए भेजा जाता है, जहाँ पे एनिमीज ने अटैक किया हो, तो सिंपली आप उनको जाके मारते हो, खुद को अपग्रेड भी करते हो, कुछ वैसा ही कंसेप्ट रहेगा, लेकिन काफ़ी हाई क्वालिटी गेम है, तो नो डाउट आपको खेलने में काफ़ी मज़ा आएगा। हमारा जो नेक्स्ट गेम आता है वो है स्पोर्ट्स गेम में भाई रियल फुटबॉल। हालांकि इसकी ग्राफिक्स क्वालिटी अगर आप अभी देखोगे जो आज की डेट में आपको फुटबॉल के गेम्स है वो खेलने को मिलते हैं, वो काफ़ी मज़ेदार हैं, लेकिन एक टाइम पे इसकी भी पॉपुलैरिटी काफ़ी ज़्यादा थी भाई, बहुत ज़्यादा डाउनलोड है प्ले स्टोर के ऊपर इसके, तो मतलब एक टाइम पे ये भी बड़ा मस्त गेम था, आज की डेट में भी आप इसको ट्राई कर सकते हो। दोस्तों जो हमारी डंजन सीरीज़ है ना भाई, इसकी पॉपुलैरिटी भी बिल्कुल नेक्स्ट लेवल है। इसमें टोटल ना आपको पांच गेम्स देखने को मिलते हैं, dungeon hunter two, three, four and five and champions करके। तो ये पांचों गेम्स काफ़ी ज़्यादा औसम थे और पांचों ही काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होते हैं। इसके अलावा कुछ और गेम्स भी है लेकिन वो एंड्रॉइड के लिए लॉन्च नहीं होते इस सीरीज़ के, लेकिन ये गेम काफ़ी मज़ेदार और डंजन हंटर फाइव है ना, उसकी पॉपुलैरिटी सबसे ज़्यादा, और मैं आपको वही रिकमेंड करूँगा, उसी गेम को जाके खेलो। तो बहुत मस्त गेम होने वाला है, आरपीजी टाइटल है, वही बॉस बैटल्स देखने को मिलेंगे, अलग लोकेशन पे जाओगे, एनिमीज को मारना है, तो काफ़ी मस्त सा गेम है, खुद को अपग्रेड भी करते हो चीज़ें, तो वो काफ़ी मज़ेदार लगता है, तो इस गेम को जरूर ट्राई करना। और दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है, लेकिन आपसे मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि आपने मैं अभी मैंने आपको फिफ्टी गेम्स है वो गेम लॉफ्ट के दिखाए, अभी और भी बहुत सारे ऐसे गेम लॉफ्ट के गेम्स हैं जो कि काफ़ी शानदार है, उनका वीडियो भी आएगा नेक्स्ट। लेकिन मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि भाई गेम लॉफ्ट ने जो उस समय में किया था, कि आज की डेट में आपको बाकी कंपनीज की तरफ से ऐसे गेम्स है वो एंड्रॉइड के ऊपर देखने को मिलते हैं? तो बिल्कुल नहीं भाई, ऐसे स्टोरी मिशंस वाले गेम ना, जैसे स्पाइडरमैन कितना ज़बरदस्त गेम था, बैटमैन, इसके अलावा और भी गेम लॉफ्ट के मैंने कितने गेम्स बताए थे, एडवेंचर ऑफ टिनटिन हो गया, मतलब ऐसे गेम्स आज की डेट में एंड्रॉइड के ऊपर बहुत कम लॉन्च होते हैं, बहुत कम कंपनी की तरफ से ऐसे गेम्स है वो देखने को मिलते हैं। तो मेरे को तो ऐसे गेम्स खेलने में काफ़ी मज़ा आता है, बाकी आपको कैसे लगते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और इनमें से कितने गेम्स ऐसे हैं जो आपने खेले हुए हैं वो नंबर्स बताना एग्जैक्ट, ताकि देखते हैं कि लोगों ने कितने गेम्स खेले हैं जो कि इतने मस्त थे, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और वीडियो का लाइक एम दस हज़ार है, जल्द से जल्द कंप्लीट कर देना। And thanks for watching this video.